दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Tata MOTORS के बारे में। जैसा कि आप देख सकते हैं, Tata MOTORS के ट्रेडिंग सेशन के अंदर आज आपको कुछ अलग ही मूवमेंट देखने को मिले हैं। यानी कि अगर हम फर्स्ट सेशन की बात करें तो फर्स्ट सेशन के अंदर Tata MOTORS के शेयर्स के अंदर आपको तेजी बनते हुए देखने को मिल रही थी, लेकिन सेकेंड सेशन में देखेंगे तो सेकेंड सेशन में आपको Tata MOTORS फिर वीक होते हुए देखने को मिला है और उसके पीछे की वजह जो है वो यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के केसेस को लेकर और उसी के कारण जो यहाँ पर मार्केट के अंदर इम्पैक्ट पड़ रहा है। जैसा कि आपको पता है महाराष्ट्र के अंदर लॉकडाउन की सिचुएशन क्रिएट हो गई है और यहाँ पर महाराष्ट्र के अंदर कल शाम को महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर जो कि उद्धव ठाकरे, उनकी तरफ से यहाँ पर ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी हो सकती है लॉकडाउन को लेकर, जिसके कारण यहाँ पर आपको लास्ट वन आवर के अंदर Tata MOTORS के अंदर भी गिरावट देखने को मिल रही है। यदि आज हम Tata MOTORS की बात करें तो Tata MOTORS का शेयर आज तीन सौ सात रुपये सत्तर पैसे पर ओपन हुआ, तीन सौ आठ रुपये पंद्रह पैसे का इसने हाई बनाया और टू नाइन्टी फोर यानी कि दो सौ चौरानवे रुपये बीस पैसे का इसने लो बनाया। लेकिन जो इसकी क्लोजिंग निकल कर आई है दो सौ सत्तानवे रुपये चालीस पैसे की इसकी क्लोजिंग निकल कर आई है और यहाँ से अब Tata MOTORS ने अपने तीन सौ रुपये के SPORT LEVEL को तोड़ दिया है। तो यहाँ से अब आपको गिरावट देखने को मिल सकती है। तो किन रेजिस्टेंस का, किन SPORT LEVELS का आपको ध्यान रखना है वो भी आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। और यदि आप Tata MOTORS के अंदर फ्रेश एंट्री बनाना चाहते हैं तो अब आपको नए यहाँ पर टारगेट को लेकर चलना होगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सारी चीज़ों को डिटेल में समझते हैं। उसके लिए यदि आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए। वहां से आपको सारी अपडेट, सारे रेजिस्टेंस और SPORT LEVELS वहां से देखने को मिल जाएंगे। जैसा कि हमने आपको आज सुबह भी तीन प्राइस एक्शन स्टॉक्स बताए थे, Tata MOTORS, इप्का लेबोरेटरी और टाटा स्टील। तो यदि आप देखेंगे तो आज Tata MOTORS ने जो अपनी परफॉर्मेंस बनाकर दिखाई थी फर्स्ट सेशन के अंदर वो काफ़ी अच्छी थी। इसी के साथ अगर टाटा स्टील को भी देखेंगे तो टाटा स्टील में ने भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस यहाँ पर बनाकर दिखाई थी। उसी के साथ जैसा कि हमने बताया आपको कि हमारे Telegram Channel से आपको क्वार्टर फोर के रिजल्ट भी डाउनलोड करने को मिल जाएंगे। तो जैसा कि आपको पता है नेस्ले, नेस्ले इंडिया ने आज अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट डिक्लेयर कर दिए हैं और यहाँ से आप नेस्ले इंडिया के क्वार्टर फोर को रिजल्ट को भी डाउनलोड कर पाएंगे और आने वाले सभी कंपनियों के क्वार्टर फोर के रिजल्ट भी आपको यहाँ से अवेलेबल हो जाएंगे। तो Telegram Channel की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहाँ से उसे ज्वाइन कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि यदि आपने Tata MOTORS के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो क्या आपको क्या स्ट्रेटेजी यहाँ से लेकर चलना चाहिए। तो यहाँ से जो ब्रोकरेज फर्मों की, जो यहाँ पर जितनी भी बड़ी-बड़ी ब्रोकरेज फर्म है उनकी तरफ से Tata MOTORS को लेकर यहाँ पर राय निकल कर आ रही है। जैसा कि आप देख सकते हैं उन्होंने Tata MOTORS को होल्ड करने का ही यहाँ पर सजेस्ट किया है, क्योंकि the stock is forming a higher top And higher bottom structure on the weekly charts and hence the trend continues to be positive. यानी कि TATA MOTORS के यहाँ से भी जो ट्रेंड देखे जा रहे हैं वो काफ़ी पॉजिटिव देखे जा रहे हैं। तो यदि आपने TATA MOTORS को अपने पोर्टफोलियो में रख रखा है, यानी कि उसके अंदर अपर लेवल से एंट्री ले रखी है और अभी आपको अपने पोर्टफोलियो में TATA MOTORS के अंदर आपको लॉस आ रहा है तो आपको यहाँ पर पैनिक नहीं होना है और पेशेंस बनाए रखना है। इसी के साथ में जो TATA MOTORS के नए SUPPORT LEVEL निकल कर आए हैं वो है 270, 275 के। जैसा कि आपको पता है तीन सौ रुपये का SUPPORT LEVEL आज यहाँ पर TATA MOTORS ने ब्रेकआउट कर दिया है, यानी कि तोड़ दिया है। तो यहाँ से अब आपको जो TATA MOTORS के नए SUPPORT LEVEL लेकर चलना है वो है दो सौ सत्तर रुपये और दो सौ पिचहत्तर रुपये। और यदि TATA MOTORS दो सौ सत्तर और दो सौ पिचहत्तर रुपये तक जाता है तो आप वहाँ पर बाइंग की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि कल मार्केट क्लोज है और गुरुवार को जब मार्केट ओपन होगा तो उसके अंदर भी आपको बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकती है, क्योंकि मार्केट के इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा कल की सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है। जैसा कि आपको पता है कल महाराष्ट्र के अंदर लॉकडाउन की अनाउंसमेंट हो सकती है, तो यहाँ पर अगर महाराष्ट्र में लॉकडाउन लग जाता है तो महाराष्ट्र की लॉकडाउन की न्यूज़ मार्केट के ऊपर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डाल सकती है, जिसको लेकर TATA MOTORS के अंदर आपको 270, 275 के SUPPORT LEVELS भी यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। इसी के साथ जो TATA MOTORS के नए रेजिस्टेंस निकल कर आए हैं उसे भी जान लेते हैं। TATA MOTORS के जो नए रेजिस्टेंस है वो तीन सौ पच्चीस रुपये के यहाँ से शॉर्ट टर्म के निकल कर आए हैं। और यदि हम क्वार्टर फोर के रिजल्ट के बाद की बात करें तो यहाँ से आप तीन सौ पचपन रुपये का रेजिस्टेंस लेकर चल सकते हैं। तो इन सारे रेजिस्टेंस और SUPPORT LEVELS को आपको काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ से ही आप TATA MOTORS को एनालिसिस कर पाएँगे और उसके चार्ट पैटर्न्स को भी समझ पाएँगे। इसी के साथ यदि आपने TATA MOTORS के अंदर एंट्री ले रखी है, यानी कि आपके पोर्टफोलियो में TATA MOTORS को आपने ऐड कर रखा है, तो आपको जो यहाँ पर एसएल लेकर चलना है उन्हें भी काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना है। पहला स्टॉप लॉस आपको 294 यानी कि दो सौ चौरानवे रुपये का लेकर चलना है। दूसरा स्टॉप लॉस आपको दो सौ सत्तासी रुपये यानी 287 का लेकर चलना है। और तीसरा स्टॉप लॉस आपको टू एटी टू रुपीज़ यानी कि दो सौ बयासी रुपये का लेकर चलना है। ये स्टॉप लॉस मैं आपके साथ इसलिए शेयर कर रहा हूँ क्योंकि यदि आपने TATA MOTORS के अंदर शॉर्ट टर्म के लिए एंट्री ले रखी है तो यहाँ पर जो टेक्निकल रेटिंग निकल कर आ रही है डेली बेसिस की वो न्यूट्रल देखने को मिल रही है। और यदि हम मूविंग एवरेजेस या टेक्निकल इंडिकेटर्स की तरफ नज़र मारेंगे तो वो आपको यहाँ से बियरिश देखने को मिल रही है। और हालाँकि मूविंग एवरेजेस क्रॉस वर्स अभी आपको न्यूट्रल देखने को मिल रहे हैं, लेकिन आने वाले टाइम में जिस प्रकार की सिचुएशन क्रिएट होते हुए देखने को मिल रही है उस प्रकार से आपको मूविंग एवरेजेस क्रॉस वर्स भी बियरिश होते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो सारी चीज़ों को लेकर आपको पहले से अलर्ट रहना है।
और किसी प्रकार की कोई जल्दी अब आपको नहीं करना है, ना ही यहाँ पर आपको बाइंग की जल्दी करना है और नहीं आपको यहाँ पर सेलिंग की जल्दी करना है। इसी के साथ अगर हम वॉल्यूम बेस्ड काम को भी देखेंगे तो Tata motors के अंदर अब आपको वॉल्यूम बेस्ड काम भी थोड़ा सा कम होते हुए देखने को मिल रहा है, क्योंकि जिस प्रकार की सिचुएशन मार्केट के अंदर बन रही है उस कारण से हमने भी आपको यहाँ पर एक ही चीज़ सजेस्ट करी है कि Tata motors अगर तीन सौ रुपये के अपने SPORT LEVEL को ब्रेकआउट कर देता है तो यहाँ से आपको वेट करना है एक राइट अपॉर्चुनिटी आने का, क्योंकि अगर Tata motors तीन सौ रुपये के SPORT LEVEL को ब्रेकआउट करता है तो इसके अंदर आपको और ज़्यादा गिरावट देखने को मिल सकती है। यदि आज भी हम एनएसई और बीएसई की बात करें तो लगभग छः करोड़ क्वांटिटी आज की तारीख में ट्रेड हुई है। अगर पूरे लास्ट वन मंथ की अगर हम कंपेयर करें तो सबसे कम क्वांटिटी आज के दिन ही आपको देखने को मिल रही है। इसी के साथ जैसा कि मैंने आपको कल भी बताया था कि कम्युनिटी सेंटिमेंट्स जैसे जैसे मार्केट के ऊपर प्रेशर बनेगा, मार्केट वॉलेटिलिटी के मूड में रहेगा, करेक्शंस आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे, तब आपको कम्युनिटी सेंटिमेंट्स पूरी तरीके से बदलते हुए देखने को मिल सकते हैं। कल जो 63% यहाँ पर ब्रोकर की तरफ से बाई की कॉल आ रही थी, अब वो बढ़कर 73% हो गई है, क्योंकि मार्केट के अंदर आज आपको बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिली है। एक फ्लैट क्लोजिंग यहाँ से आपको मार्केट के अंदर देखने को मिली है, जिसके कारण जो यहाँ पर बाय की कॉल थी वो यहाँ पर थोड़ी सी बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। लेकिन यदि आपने Tata motors को आप खरीदना चाहते हैं तो 270, 275 के अंदर आप इसके अंदर एक फ्रेश एंट्री देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड। किसी भी शेयर को खरीदने या बेचने के पहले आपको अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से कंसल्ट कर लेना है, क्योंकि हमने ये वीडियो सिर्फ आपके नॉलेज पर्पज़ के लिए बनाई है।